जहें दोस्तो स्वागत है आज की क्लास और आज की क्लास है विजेपत एजुकेशन की तरफ से पहला मौक जो कि आर्मी जीडी का स्पेशल मौक शुरू हो रहा है और आर्मी जीडी का मौक मौक टेस्ट स्रीज शुरू होने वाला है हमारा और आज का मौक जो है वो बहुत ही शांदार मौक लगने वाला है सभी तियार हो जाईए सभी अपनी कमर पेटियां बांदीजिए देखने वाली बात ये रहेगी कि आपका रिजल्ट और आपकी तैयारी कितनी रहेगी जवानों तो फटाफट बन जाईएगा चैनल को शेर कर दीजिएगा चैनल वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर नए है और हम आज आपके लिए जो लेकर आए है वो लेकर आए है आर्मी जेडी मौक टेस सिरीज तो क्या आप रड़ी है तो फटाफट रात के आठ बच चुके है रोजाना हम मौक लगाएंगे और आप अगर मौक लगाने के लिए रड़ी है तो फटाफट त्यार करिए शेर करिए और अपनी तर्फ से जो है भारत मता की जै लिकर जो है वो सेंड कर दे चैट बटन में फटाफट भारत मता की जै लिकर शेर कर दीजिएगा पढ़ाफट शेर कर दीएगा बचो तो हम Class को जो है वो बहुत अच्छे से जो है वो शेर करेंगे जल्दी से लगाईएगा Mock Test Series Army GD Mock Test Series आज रात आठ बजे जो है वो शुरू होने वाली है और सभी तयार है तो हम फढ़ा फट मौग लगाने के लिए प्यार हो रहे हैं तो फढ़ा फट चेट बटन में जो है जाहँद लिखते हैं जल्दी से जाहँद लिखें और स्टार्ट करें अपनी सरकारी नौक़री के सपने को साकार करने का जो सपना है वो आप पूरा करें पहले question से start करता हूँ समय बेस्ट नहीं करेंगे हम paper में question आ चुका है भारती संगीत का जनक किस वेद को कहा जाता है कौन से वेद को भारती संगीत का जनक कहा जाता है प्यारे बच्चों जल्दी से अंसर देना है आपको अंसर दीजिएगा भारती संगीत का जनक किसे कहा जाता है जल्दी से अपना comment करिए अंसर रिगवेद, यजुरवेद, सामवेद या अथरवेद कौन से वेद को भारती जनक का जनक माना जाता है प्यारे बच्चों correct अंसर क्या रहेगा तो correct अंसर रहेगा वो है C, सामवेद सामवेद को भारती संगीत का जनक कहा जाता है और रिगवेद जो है वो सबसे पुराना वेद है सबसे पुराना वेद है यजुरवेद, अधरवेद इन वेदों के बारे में भी आपको study करना है क्योंकि हमारा जो है ये जो वेद है सामवेद, यानि Korean सोम से जुड़ा हुआ है रिगवेद, वेदों से जुड़ा हुआ है वेद कितने परकार के होते है पुरान कितने है, रचनाएं कितनी है सब आपको पढ़ना है तंत्रमंत्र से वेड कौन सा जुड़ा है अथरवेड यजूर्वेड किस से जुड़ा है यह question most important question होगे बहुत ही बढ़िया बहुत बढ़िया मोहित साहिल कुमार बहुत अच्छे से अंसर दे रहे हैं आधी राजपूत आधर्श राना बहुत अच्छे से अंसर दे रहे हैं मुनीश शर्मा का बहुत ही अच्छा अंसर आ रहा है सभी अंसर कमेंट करते रहेगा वीडियो को शेयर करिएगा अगला सवाल आ चुका है पतंजली के इस राजा के परोहित थे पतंजली जो है वो किस राजा के परोहित थे संदी से अंसर कमेंट करिएगा वीडियो को शेयर करिएगा जल्दी से परोहित पतंजली बतंजली नाम सुना है पतंजली से बाबा राम देव को भी याद करते हो पर बाबा राम देव नहीं है मेरे बेटे मेरे बेटे ये पतंजली जो है वो हमारे व्याक्रण के भी जनमदाता माने जाते हैं, संस्कृत व्याक्रण के, तो बताएं अंसर दाएं, धरानन्द, पुष्यमितर्शुंग, अजाद्शत्रू याचंद्र गुप्त मौरे, बी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं, मोहित, बहुत बढ़ी ऐसे अंसर दे रहे हैं, बी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं, फिर से कोशिश करिए, पतंजली किस के परोहित थे, किस राजा के परोहित थे, प्रेक्ट अंसर रहेगा, बी ऑप्शन, पुष्यमितर्शुंग, बहुत ब नहीं होंगी वो कहां पर है मैं बताओ आप जल्दी से बताईएगा अलिफेंटा और अलॉरा की गुफाएं कहा है विनोध कुमार दे रहे हैं जल्दी से अंसर करिएगा साहिल कुमार दे रहे हैं आदी राजपुत दे रहे हैं बहुत बढ़ी से अंसर दे रहे हैं सभी अंस औरंगाबाद भाराष्टर में जो है ये आपकी जो है अजंता एलौरा की गुफाएं है अजंता एलौरा की गुफाएं कहा है औरंगाबाद महाराष्टर में है ए आप्शन जो है वो सही आप्शन रहेगी प्यारे बचो बहुत बढ़ी है जी अगला है प्राची नालंदा बिश्विध्याले कहां पर स्थित है जल्दी से कमेंट करिएगा नालंदा बिश्विध्याले प्राचीन सबसे पुराना है ये कहां पर है उत्तरफदेश बिहार महराश्ट्री या बेस्ट मेंगौल आपको इसी परकार से वहां पर बिश्विध्यादा बिश्विध्याले बहुत बढ़िया जो है प्राचीन नलंदा विश्विध्याले बहुत बड़ी है जी बहुत बड़ी है अगला सवाल आ चुका है आपके सामने प्यारे बच्चो अगला है भारत में दास प्रथा का अंत करने वाला शासतों था दास प्रथा किसने अंत की थी प्यारे बच्चो जल्दी से अंसर दे दो अंसर दीजिएगा अंसर दीजिएग अकवर, बाबर और अलाउदीन खिल जी तो प्रेक्ट अंसर देख लेते हैं ए आप्शन अकवर ने पूल रूप से स्माप की थी और दास यानि की गुलाम बंच का संस्तापक भी कुतुब दीनेवग था अपने आपको दास बोलता था इसलिए वो दास में गिना था अच्छा जी इस्ट इंडिया कमपनी जब अंग्रेज आये थे अंग्रेज आये थे तो बताईए उस समय भारत के शासंग करने वाला शासंग कौन था बोध राज बहुत अच्छे सेंसर देने हैं बहुत जी बहुत बढ़िया जी बहुत बढ़िया वीडियो को शेर करना प्यारे बच्छे अपने सभी ग्रुप्स में शेर करिए सभी कि सभी अपनी अपनी तैयारी जो है वो अगनी वीर वाले बच्छे जो specially अगनी वीर के बच्चे हैं वो तैयारी कर ले रोजाना आठ बचे हमारी classes लगेंगी हमारी application डाउनलोड करिए और direct link आपको जो है वो slider पर दिखाई देगा रोजाना तो बताइए शाहजा, हमायू, जहांगीर, अकवर सही answer दीजिए सही answer दीजिए प्यारी पर जो सभी अपना-पना answer दीजिए जल्दी से जल्दी, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया correct answer देख लेते हैं प्यारी पर जो D option, अकवर ने जो है वो East India Company की स्थापना जो है करने के समय जो है भारत के शा सकते और याद रखिएगा उसी वक्त जो है हमारे शिवाजी जी भी थिये और उस वक्त उनका भी युद्ध अंगल विरुद जो है युद्ध भी हो रहा था, ठीके जी अंगल का दुद्ध ये तरिती ये युद्ध हुआ तो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे बहुत ही important question है प्यारे बचो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे Robert Clive, Bahrain Hastings, Lord Hastings या Lord William Batting बहुत बढ़िये से answer जो है न मैं आपको बोल देता हूँ, शर्त दे देता हूँ paper में जिव जिन question आएंगे आपको हमारे यहां से question definitely मिलेंगे, आपको शर्त है अगर यहां से बाहर से नहीं आया, तो अब तब comment करिएगा कि बाहर से आया सर पूरा का पूरा paper यहीं से छपेगा मैंने आपको आज ही बता दिया है रोजाना हमारे साथ मौक लगाई है रोजाना मौक लगाई है, भगवान आपके साथ है, मैं आपके साथ हूँ और यह class miss हो जाती है, तो इसको दुबारा से देखिए तो correct answer रहेगा, भारत के पहले जो हैं, वो Lord William बैटिंग थे, भारत के पहले governor journal कौन थे, D option प्यारे बच्चों, बहुत बढ़िया जी, D option मोहित आदर्श का अंसर बिल्कुल सही अंसर है, साहिल कुमार का अंसर आ रहा है, सभी अपना अंसर दीजिएगा, सभी जितने भी viewers हैं, अपना अंसर देते रहे ना प्यारे बढ़िया आनंद मठ पुस्तक के लेखा कौन है, आनंद मठ पुस्तक के लेखा कौन है, बहुत बढ़िया से अंसर करिएगा, अरविंद घोष, जोतिशाव फूले, केशव चेंदर सेन या बैंकिम चंदर चटर जी, वंकिम चंदर चटर जी, ऐसे भी समझ सकते हैं, वंकिम चंदर चटर जी, वंकिम चंदर चटर जी ठीक है जी, वंकिम चंदर चटर जी, समझ दीजीगा और इसी वीडियो के बाद जो है, आप हमारा free PDF जो है, और mock जो है, वो आप हमारी application, बीजेपत, all exam preparation से ले सकते हैं, तो फटाफट जो है बन जाई है इसी चैनल पे बहुत बढ़ी जी बहुत बढ़ी आ आनंद मट के लेखक है वंकिम चंदर चठर जी कई बच्चे बोलते हैं मुझे कि कमेंट कर रहे हैं कि सर आपने अंसर बता दिया था क्योंकि बार-बार इसी पे आ रहे थे पर यहां पर थोड़ा सा हिंदी इंग्लिश पर बाइलेंगुल का इश्यू था और कुछ नहीं बहुत बढ़ी जी बहुत बढ़ी है नॉमा सवाल आ चुका है कॉंग्रेस के प्रथम अधिवेशन कब हुआ था कॉंग्रेस का पहला अधिवेशन कब हुआ था जल्दी से अंसर बताईएगा कॉंग्रेस का प्रथम अधिवेशन कब हुआ प्यारे बचों बहुत बढ़ी है से अंसर दीजेगा कॉंग्रेस का प्रथम अधिवेशन कब हुआ है 1885, 1856, 1884, 1887 जल्दी से अंसर दीजेगा कॉंग्रेस का प्रथम अधिवेशन कब हुआ है तो क्रेक्ट अंसर रहेगा वो है 1885 ए आप्शन बहुत बढ़िया मोहित बहुत ही बढ़िया आदर श्राना का अंसर सही जा रहा है बहुत बढ़िया विनोध कुमार साहिल कुमार बहुत से बच्चे जो हम बहुत अच्छे से अंसर दे रहे है सभी अपना अंसर इसी परकार से देते रहिएगा अगला सवाल लगाईएगा भारत का संभीधान कब लागू किया गया था हर भारतियों को पता होना चरूरी है कि भारत का संभीधान बचो कब लागू हुआ था सभी अंसर करिएगा भारत का संभीधान जो है वो कब इंप्लिमेंट हुआ था 26 नूबर नूजा 9 नूबर 1946 15 अगस्त 1947 26 जनवरी 1950 सभी अपना अंसर जो है वो साथ साथ में कुमेंट कर सकते हैं चले पुरेक्ट अंसर देख लेते हैं वो है डी ऑप्शन 26 जनवरी 1950 26 जनवरी 1950 को ही हमारा भारत का संभीधान जो हम वो लागू हुआ था इसलिए उस दिन रिपब्लिक देखे रूप में भी हम मनाते हैं सुमन बहुत बढ़ी है जी बेग ग्रह जिसके सरवाधिक उपग्रह है उपग्रह समझते हैं small planets are revolving around the planet तो वो कौन सा है जिसके छोटे छोटे उपग्रह है और सबसे ज़्यादा उपग्रह है उसी के हैं ब्रस्पति है, अरुन है, शनी है, वरुन है जुपिटर, Uranus, स्ट्रंड और Neptune जल्दी से अंसर दीजी मेरे भीया give the answer give the answer in a few seconds बहुत राज, बहुत बढ़ी है मोहित अंसर तेरे है B को lock कर दिया जाए और B ही lock है मोहित बहुत बढ़ी है, बहुत बढ़ी है जी, अपनी तयारी करते रहो प्यारे बच्चो, अब रोजाना मौक लगाने की बारी आ चुकी है, अगला सवाल निती आयोग की स्थापना कब की गये थी, अंसर दीजीएगा निती आयोग की स्थापना कब हुई थी बहुत भी बढ़ीया question, उठा कर लेकर आए है बहुत बढ़ीया answer एक जनवरी 2015 को, एक जनवरी 2016 को, एक जनवरी 2014 और 17 को जल्दी से बताईएगा, ये आपको याद रखना है, निती आयोग का जो मेन होता है, यहनि की अध्यक्ष होता है वो हमारे प्राइम मिनिस्टर ही होता है, यहनि की नरेंदर मोदी कौन है? नरेंदर मोदी, कौन है जी? नरेंदर मोदी ही होता है, प्रधान मंतरी ही इसका CEO है, और इसकी जो स्थापना की गई थी, वो भी A option, एक जनवरी 2015 को नरेंदर मोदी के द्वारा इसकी स्थापना की गई है, नरेंदर मोदी ने एक नरा भी दिया है, वो है जै जवान, जै किसान, जै विज्ञान, जै अनुसंधान याद रखिएगा, जै अनुसंधान ये उनका नरा है Next question की तरफ चलते हैं Statue of Unity किस राज्ये में है? Statue of Unity जल्दी से अंसर बताईएगा, सरदार भल्लब भाई पटेल की एक बहुत बड़ी मूर्ती बनाई है, इंडिया में वो कहां पर है? उत्तरदेश, गुजरात महराश्ट्रिया, राजिस्थान जल्दी से बताईएगा और मैं बता देता हूँ, इसके जुड़ा हुआ ये नर्मदा नदी पर बनाई गई है, कौन सी नदी पर बनाई गई है नर्मदा नदी पर बनाई गई है और जो सर्दार बल्लब भाई पटेल है, किस कौन है? सर्दार बल्लब भाई पटेल ठीक है? इनको क्या बोला जाता है? लोह पुरुष उन्हें लोः पुरुष भी कहा जाता है प्यारे वैज़ों क्या कहुआ जाता है लोः पुरुष की भी परिभाशा दी जाती है निक नेम से बुलाये जाता है लोः पुरुष आई्रेनमैन ही कहा है तो कॉरेक्ट अंसर देते रहेगा, बहुत बढ़िया जी गुजरात के साथ जा रहे हैं मैक्सीमम बच्चे बहुत ही बढ़ी है मोहित बढ़ी है आरेन बहुत ही बढ़ी है अंसर दीजिए अपने दोस्तों को और जिष्टेधारों को भी शेयर करिए इस वीडियो को कि भीया सभी लगाएं मौक लगाएं संयुक्त राष्ट संग की स्थापना कब की गई थी संयुक्त राष्ट संग की स्थापना कब हुई है जल्दी से अंसर करें अच्छा सा अंसर करें संयुक्त राष्ट संग की स्थापना कब हुई United Nations Organization is established in 1944 46, 45, 47 जल्दी से अंसर कमेंट कर दीजीगा, सभी अंसर कमेंट कर दीजीगा प्यारे बचो, अंसर साथ साथ में ही कमेंट कर दीजीए, वीडियो को शेर कर दीजीए, बहुत ही बढ़िया क्लास, और आज पहली क्लास और पहला रुजहान आप सब के साथ कहीं नहीं मिलेगा मेरे प बने रही है इसी चैनल पर और लगाईए मौक और बनाईए अपना भविश्य हमारे साथ सभी साथ साथ में सभी साथ साथ में अपना भविश्य बनाईए तो क्रेक्टर अंसर रहता है वो है बी ऑप्शन 24 अक्तूबर 1945 ए ओ यूम के द्वार होई थी चैनल नेस्ट रहता है हीमादास हीमादास किस खेल से समंदित है अंसर दीजिएगा मिशानेवाजी क्रिकेट बैनिमिन्टन या अंथलेटिक्स हीमादास इस असोशेटेड विद विच गेम जल्दी से अंसर करिएगा बी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं बैनिमिन्टन के साथ बट इथलेटिक्स से जुड़ी है डी ऑप्शन डी ऑप्शन हीमादास इस लेटेड टू इथलेटिक्स नेश्ट क्वेशन काला अजार उत्पन करने वाला यानि कि सोलमा सवाल आ चुका बच्चों सोलमा किसका है जनरल साइंस जी के कवर हो गया है तो करने वाला प्रोटो जुआ है बताएं काला अजार इस डिसीज़ इस फरड्यूस बाइ प्रोटो जुआ कौन सा प्रोटो जुआ जो है वो उसके द्वारा काला अजार होता है जल्दी से अपना अंसर कर दो पहाड़ी गेमर रनिंग रनिंग सी ऑप्शन सी ऑप्शन इस दा क्रेक्ट अंसर लिश्मानिया जो प्रोटो अगला है अस्तियों में कौन सा लवर सरवाधिक मातरा में पाया जाता है विच मिनरल इस हाइस्ट इमाउंट इन बोन्स कैल्शियम क्लोराइड कैल्शियम फॉसफेट फैरिक नाइट्रेट मैगनेशियम कार्बोनेट अपना अंसर करिएगा जैहिंद आदर्श बहुत रोजाना आठ बजे का time alarm fit करिए और रोजाना क्लास लगाईए रोजाना क्लास लगाईए शुबं डेड़्वाल D option के साथ जा रहें पर प्रक्रट अंसर रहेगा कैल्शियम फॉसफेट वह यहां हमारे दाम्तों के लिए और हडियों के लिए जो हैं वो कैल्शियम के जु है मनुष्य पुरिश के लिए सामाने हीमोगलोबिन की मातरा के लिए नॉर्मल हीमोगलोबिन कितना होना चाहिए जल्दी से अंसर कर दो, what is the normal amount of the hemoglobin for the adult human man, जल्दी से अपना अंसर कर दो, adult human mans के लिए कितना blood होना चाहिए, जल्दी से बताएं जल्दी से बताएं बहुत बढ़ी से शेयर कर दीजिएगा और अंसर रहेगा डी आप्शन 14.5 ग्राम जो है वो एक अडल्ट के लिए होना चाहिए डी आप्शन इस दाप्रेक्ट आप्शन नेस्ट पित ज्वर यानिकी यलो फीवर इस दा ट्रांस्मिटेड अनोफ्रिजिकल द्वारा यानिकी बाइ अनोफ्रिज या एंडीज क्यूलैप्स या हाउस फ्लाइज यानिकी मख्षी द्वारा जो पित होते हैं ज्वर संचालित होते हैं किसके द्वारा संचालित होते हैं जल्दी से जल्दी अपना अंसर करें सभी अंसर करें एड्मिट कार्ड भी आपके आ जाएंगे बैचो एड्मिट कार्ड की टेंशन ना लो एड्मिट कार्ड आ जाएंगे आप अपनी तैयारी की टेंशन लो admit card आ भी गए तो क्या कर लोगे भीया तैयारी तो करनी ही पड़ेगी जल्दी से जो जाना आओ त्यारी करो प्रकंसर रहेगा and is द्वारा क्या है and is द्वारा next question golden dharn मैसरवाधिक मात्रा किसकी होती है golden rice has the highest quantity for जल्दी से hist quantity hist quantity जल्दी से बताए vitamin A, C, B and K कौन सी quantity जो है वो सबसे ज़ादा होती है golden rice में सबसे ज़ादा vitamin जल्दी से answer comment करो comment करो comment करो बहुत बढ़िया शर्याल बहुत बढ़िया जी बहुत बढ़िया अनीश ठाकुर तो correct answer रहेगा A vitamin A जो है वो golden rice में सबसे ज़ादा पाए जाता है पर आपने न गाजर भी याद रखने है बचो क्या याद रखने है गाजर next question tripsum किसका संस्थानिक है tritium tritium sorry tritium किसका संस्थानिक है isotopes of tritium oxygen का phosphorus का hydrogen का या nitrogen का जल्दी से answer दे दो answer दे दो answer दे दो जी answer दे दो सभी answer दे दो प्यारे बचो बहुत बढ़िया correct answer रहेगा B option hydrogen किसका है जी hydrogen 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 का संस्थानिक है tripsum next question बहानों से निकलने वाला परदूशित गैस मुख्यत है कहन सी होती है which what is the man man नहीं होना था what is the pollution polluted gas released from vehicle which gas is released from the vehicle polluted gas which polluted gas is released from the vehicle carbon dioxide carbon sulfate carbon monoxide hydrocarbon B option के साथ जा रहे है बहुत बढ़िया CO carbon monoxide carbon monoxide बिल्कुल सही अंसर बिचे next आ गया अगनी शमन वस्त्र बनाए जाते हैं जो fire extinguisher जो कपड़े होते हैं जैसे आगमन जैसे जाने वालों के लिए pros तो वो किसके बने होते हैं mica टेलिक या asbestum या sti एक्टराइड जल्दी से बताईएगा रोहित राना भी आयें ए आप्शन के साथ जा रहे हैं तो correct answer बता जेता हूँ वो है asbestos next question हरा थोता या हरा कसीज किस समस्थानिक परदात में प्रचलित नाम है green vitrol is the nickname of the chemicals of tars is copper sulfate zinc sulfate magnesium sulfate या ferrous sulfate अपना answer करिएगा प्यारे बचो बहुत ही question अच्छे हैं आ रहे हैं इसके बाद हमारे जो हैं mathematics के question आने वाले हैं हम mathematics के question लगाएंगे after तीस question के बाद पूरा mock लगाएंगे full mock जल्दी से कर लिजए आदा घंटा हो चुका है हमारे इन questions का आदा घंटा समय रह गया है paper manage करना है अपना answer comment करो साथ में फिर बताओ कि आपने कितने answer जो हम वो सही रहे हैं बचो और जो नए questions है उनको आप note करो जो आपको नहीं आये हैं या गलत हो गए हरा थोथा या हरा कसीस बोलते हैं ये ferrous sulfate है याद रखिएगा अगला सवाल तत्व uranium है 235 तो protonों की संख्या कितनी होगी इसमें protonों की संख्या बतानी है प्यारे बच्चो protonों की संख्या कितनी होगी जल्दी से बताईएगा समय गुजरता जा रहा है आदा घंटा हो गया प्यारे बच्चो आदा घंटा हो गया जल्दी से दे दो अंसर दो मेरे भाई अंसर दो वीडियो को शेर करो कोई नहीं करवाएगा मौक टेस्ट मैं लगवाऊँगा आपके लिए डेली जल्दी से आजाओ जल्दी से प्रिंस कुमार D option के साथ आ रहे है और क्रेक्ट अंसर हैगा B option 143 143 अगला सवाल वर्षा की अमलता किसके द्वारा मापी जाती है यानि कि the acidity of rainfall is measured by the barometer, ammeter, hydrometer या pH meter जल्दी से बताइएगा मोहित बहुत फास्ट अंसर दे रहे है पर कोशिश करते रहे है बहुत ही बढ़िया बेटा सभी अंसर करियेगा सभी अंसर बताइएगा सभी अंसर बताइएगा बहुत ही बढ़िया correct अंसर रहेगा D, pH meter amalta बच्चा याद रखो amalta amalta क्या होती है यानि कि acidity इसका जो है साथ से चौदा के बीच का होता है कितना होता है साथ से चौदा के बीच का होता है बीच वाले को मैं neutral हा जाएगा और फिर इसमें ये बताएगा कि अधिक और कम से तक ठीक है जीरो से 14 ऐसे ले लेंगे ठीक है बीच में जो होता है वो neutral होता है क्या होता है neutral होता है और साथ से उपर होगा तो acidic और दूसरी साइड होगा तो basic होता है ध्यान से एक बार इसको concept को read कर लेना ठीक है अगर किसी को दिक्कत होगी तो मुझे बता दे न मैं आपको पूरा का concept ही पर से clear करवा दूँगा एक nanometer बराबर होता है पिछली साल भी आया था ये अपनी shift में जो third shift थी ठीक है जी तीसरे दिन का paper हुआ था बचों को ये कोशन आया था एक nanometer बराबर है किसके बराबर होता है nanometer जल्दी से answer कोमेंट कर दो वीडियो को भी share करो रोज आना आठ बजे मेरे साथ आईए answer दीजिए प्यारे बचो बहुत बढ़ी अप प्यार आपका बनेगा तो ही तो मैं आगे डेली और जादा questions लेकर आऊंगा जल्दी से answer दे दो मेरे प्यारे बचो answer दे दो answer दे दो बहुत बढ़ी है अभी शेक ठाकूर अंसर दे रहे हैं बहुत ही बढ़ी है सुमन अंसर दे रहे हैं मोहित अंसर आरें ठाकूर आदश प्रिंस बहुत बढ़ी है सभी अंसर देते रहेगा correct answer रहेगा 10 raise to power 7 पर नहीं होगा 7 नहीं होगा 10 raise to power 9 10 raise to power A option correct option होगी यहाँ पर option में थोड़ा सा mistake था option जो है बचो क्या होगी 10 raise to power 9 A option is the correct option A option is the correct option misplaced है next question question है pressure cooker में खाना कम समय लगता है क्योंकि the food cooks in a short time in the pressure cooker because why cook a food in the pressure cooker is so fastly why the temperature of the boiling water is decreased due to the high pressure wind is not affected due to the closer from all our sides the temperature of the following water is increased due to the high pressure and evaporation of the of used water is very less means की वैपोरेशन बहुत लेस हो जाए तो सही अंसर है इसका डी आप्शन बिलकुल नितिन बहुत ही बड़ी है नितिन डी आप्शन जो है वो इसकी सही होगी वैपोरेशन बहुत कम हो जाती है याद अख लेना अगला है पानी से भरे किसी बर्तन में पड़ा एक सिक्का किस कारन थोड़ा ऊपर की और उठा दिखता है कई बार हम कुंए में रहात ही डाल दता है बोलते हैं यह तो रहा सिक्का इसको पगड़ लेते हैं मगर वो गहरा होता है वो उठा हुआ क्यों दिखाए देता है परकाश का परवर्तन के कारण due to the light of reflection due to the reflection diffraction and total internal reflection what is the option by you जल्दी से comment कर दो प्यारे बचो answer दे दीजिए answer दे दो बेटा answer दे दो बहुत ही बड़िया और वीडियो को अच्छी लगे ना like जुरूर करिएगा like जुरूर करिएगा और साथ साथ में दीजिएगा answer B option परकाश का परवर्तन यानि की due to the light of reflection next question ध्वनी का प्रभाव मानव के कान पर कितने समय तक रहता है जल्दी से बताईएगा मैंने आपको पढ़ाया भी है और आप वीडियो को देखिए हमारी classes को लगाईए बताएए ध्वनी का प्रभाव कानों पर कितने समय तक रहता है ये हमारा अंतीम सवाल है इसके बाद अब आपके mathematics के सवाल लगेंगे तो सभी मैंस के सवाल के लिए copy pencil साथ में रख लिया करो copy pencil साथ में रखा करो बच्चो जल्दी से अंसर दीजिएगा ध्वनी का प्रभाव हमारे कान पर कितने दे रहता है B option एक बटा दस सेकेंड B option जिनका है बिलकुल सही option है प्यारे बच्चो बहुत थी बढ़िया आप देखिएगा और अपने marks लगाएगा कि मेरे कितने questions वो correct हुए है next question आ गया है first question the cost price of an article is 200 and it's sold 198 loss percentage बतानी है loss percentage बतानी है बेटा क्या है question में आपके पास cost price कितनी दी है यानि कि क्राए मुले कितना दिया है 200 रुपया ये क्राए मुले है cost price को क्या बोलते है क्राए मुले ठीक है जी और selling price मतलब भी क्राए मुले SP कितने में बेच दिया 198 में देखो 200 रुपय की चीज को आप 198 में बेच चोके तो difference कितने का आया 2 का यानि कि बंदे को घाटा हुआ ना 200 की चीज थी 198 में बेच दी तो घाटे में यानि कि कम रेट पर बेच ची है यानि कि compound जो क्राए मुले है यानि कि cost price से कम मुले पर बेच ची है तो बेटा 2% का loss हुआ और loss percentage का जो है वो हमारा formula क्या आता है loss over cost price multiply 100 तो loss हो गया 2 रपे का cost price 200 रपे और percentage का 100 दोनों 0 गई 2 से 2 गया आपका कितना आ गया बेटा 1% कितना आ गया 1% 1% जो है वो सही अंसर है 1% सही अंसर है जल्दी से अंसर करिएगा next question की तब चलते है next question देखिए next question लगाईए next question लगाईए दिया हुआ है 249 और 248 का square तो इसमें क्या करेंगे a square minus b square formula लगा दो a minus b और a plus b क्या लगाएंगे a minus b a plus b यानि कि एक बार 249 हो minus कर दो 248 से और एक बार plus कर दो 249 प्लस 248 तो इसका बच गया 1 प्लस कर दो 8,8,6,1,7,1,4,4,8,1,9,2,2,4,1,5 5,97 497 497 C option C option बचो C option के साथ जाना है C option सही option जाएगी ठीक है जी सभी अंसर बहुत बढ़ी है अंसर साथ साथ में लगाओ question स्टार्ट करो अब ये इस question का अंसर बताओ solve करो A प्लस B का whole square का formula लगाएंगे क्या होता है A प्लस B का whole square जल्दी से अंसर निकालो A square प्लस B square प्लस 2AB अब ये आपका A है ये B है बचो भरो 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 जल्दी से अंसर करो time निकल रहा है समय निकल रहा है कोई नहीं आएगा फिर आप पच्टाओगे उस पच्टाने से पहले क्या है हम अंसर निकाल लेंगे match करो कहां पे हो गया कहां हो गया x square प्लस 4 x plus 4 x square प्लस 4 ये तो गलत है ये गलत है ये भी गलत है b option गलत है गलत है न या option number अब आपकी c d option रहेगी d option रहेगी है d option accurate है match करो x square 4 x plus 4 बेलकुल सही हुई न ये है आपकी power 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 ठीक है जी next question लगाओ फटाफट find the sum of this and this बहुत ही simple था है lcm ले लो इनका एक बटा दो plus एक बटा तीन ठीक है आपने क्या करना है ऐसे नहीं करना है traditional method तो सभी करते है मैं आपको दूसरा बताऊंगा आपने क्या करना है आपने lcm जैसे एक बटा दो और एक बटा तीन का lcm क्या आया 6 आया 6 से multiply कर दो कितना आ जाएगा बच्चा 3 दो 5 ठीक है जी कितना आया 5 आ रहा है 5 आ रहा है पर इन दोनों का sum पुछा है अच्छा है इन्होंने दूसरी फॉर्म में पुछा है ऐसे नहीं पुछा है ऐसे नहीं पुछा है ऐसा नहीं होगा दूसरी फॉर्म में पुछा है कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, 1 बटा 2, जमा, 1 बटा 3, taking LCM 6 आ जाएगा, फिर 3 और यहां पर 2, 5 बटा 6, 5 बटा 6, B option, B option बिटा, कितनों का अंसर सही है, सभी अंसर शेयर कर देना, B option, B option सही है, बचाओ, B option सही है, 34 number question हो गया है, 34 number question हो गया है, B option सही है, अगला question है पंदरा पंदरा सेम आगे ग्यारा में से साथ गए यानि कि चार आगे चार वटा पंदरा बी ऑप्शन सीधा आंखों से ही प्यार हो जाता है करने वाले की बस नियत होना जरूरी है कई है सही है सही है सही है सभी लगाओ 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 अगला लगाओ simple last form में लिखना है simplest form 24 बटा 44 है कार दो, दो दुनी चार दो दुनी चार, दो एकम दो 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 चीके बारा छे, रेशो 11 है हवा आने दो जिसका time waste वो waste एक घंटे में पूरा मौक लगाना है एक घंटे में पूरा मौक लगाना है YouTube पर सब को दिखाना है कि फालतू की बक्वास नहीं करनी है लगाना है मौक तो एक घंटे के अंदर पूरा लगाना है अगला क्वेशन बताओ अगला क्वेशन बताओ बच्व जल्दी से टाइम निकल रहा है एक क्रिकेट टीम 11 खिलाडियों और कोच की ओसत आयू 18 वर्ष है यदि कोच की आयू निकाल दी जाए तो ओसत आयू एक वर्ष कम हो जाती है तो आयू क्या होगी जल्दी से अंसर बता दो अंसर बता दो जी 18 साल थी जी 18 वर्ष का है 11 है और इसमें कोच भी समलित है यानि कि 11 हैं और कोच भी समलित हैं तो टोटल कितने होगे 12 बंदे होगे उनका आसत कितना है 18 है और 12 गुना 12 गुना 18 कितने होगे 216 enslaved 26 होगे अब बोला है यह दी कोच को बाहर निकाल दिये जाए अगर कोच को बाहर निकाल दिये तो 11 रहे एक वर्ष 87, कितने होगे बच्चा 187 187 होगे जो कि हमारे इसमें कोच के साथ हैं और खिलाड़ी भी है अगर कोच को निकाल दिया है तो खिलाड़ी रहे गए है, तो दोनों का डिफरेंस कितने का आ गया है, 29 साल का कितने का आ गया है, 29 साल का C option पर चलागी है C option correct option रहेगी C option correct रहेगी C option correct रहेगी, Mathematics है, Mathematics में बड़े-बड़ों का दुआ निकल जाता है मगर जो एक घंटे में करेगा वही विजेता कहलाएगा दो संख्याए हैं, दो अनुपात, तीन के अनुपात में हैं, यदि परतेक संख्या में 5 जोड़ दिया जाए, तो उनका अनुपात जो इतना बन जाता है बड़ी संख्या ग्याद करो बड़ी संख्या ग्याद करो क्या आएगा, 2X over 3X क्या है, परतेक में 5 जोड़ दिया है, जमा 5 तो अनुपाद कितना बन गया है, 5 अनुपाद 7, निकि 5 बटा 7, cross multiply कर लो, 7 दुनी 14, ठीक है, 35 बराबर है 15x, जमा 25, कितना हो जाएगा बच्चा, अब बताओ, यही साइड हो जाएगा 35, minus 25, यही साइड हो जाएगा, minus हो जाएगा, x के वाली कितनी हो जाएगी, 10, 10 option है यह आप से पूछा होगा कुछ और, तो बड़ी संख्या पूछी है, बड़ी संख्या यहीм, कि यह संख्याओं का अनुपात है, क्या है 2 अनुपात 3, तो बड़ी 3 हुई, तो 30 हो अन्शर, अगर चोटी पूछी होती तो 20 होता, तो बड़ी 1 पूछी है, तो 30, 30 option कौनसी है, D option ही हमारा correct answer रहेगा बिटा ये है power of mathematics और जो कि हमारे 38 question जो हमने कर लिए है और भी हम कर लेंगे अभी हमारे पास 10 minute पूड़े बागी है जल्दी से answer करिएगा एक आयत का आधार जो है वो 12 cm है उन्चाई ये है जल्दी करिएगा उसका शित्र फल ग्याद करना है आयत समस्ते ना आयत rectangle है और इसका अधार जो है वो 12 है उन्चाई पांच है ठीक है जी शित्र फल निकालना है तो आपको पता होना चाहिए कि इसका जो शित्र फल है वो length into breath होता है लंबाई गुना चोड़ाई बेटा याद रख लो नोट कर लो फुत्र नोट कर लो 12 पंजे 60 तो 60 option है यहाँ पर देखो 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 question answer बहुत बढ़िया से बहुत ही बढ़िया से answer speed मैं answer देँगा मैं कोई time wastage नहीं है वीडियो को like की रूट करना दोस्तों को भी share कर देना कि कल आकर ठोक बजाकर जो है वो answer देए और अपने marks बनाएं next question की तब चलते बैचो जल्दी से आजएए दो घं है घं मतलब cube है और उनका आयतन का अनुपाद जो है वो एक 27 है मतलब एक ये है आपका cuboid है और ये एक cuboid है ठीक है बैचो अब एक जो एक का है दूसरा 27 इसका ये बोला है अब इनके प्रिष्टिय शेत्रफल निकालना है प्रिष्टिय शेत्रफल मतलब surface area क्या निकालना है surface area दोनों का ठीक है अब कैसे निकलेगा अब आपको यादखना है cube है तो cube one का cube that तिन्तिय नो तियस ताई इसका भी cube हो गया ना cube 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 यानि कि one ratio three है option हवा आने दो हवा आने दो मेरे भाई हवा आने दो direct answer आता है direct answer आता है प्यार विच्व correct answer जो है वो क्या रहेगा शेतरपल प्रिष्टी शेतरपल अच्छा square ले लेने है square ले लेने है option बहुत ही बड़ी है मोहित बहुत बड़ी है शाबाश मैं आपको बोलूगा कि सभी answer दे रहे हैं बच्चे और बहुत ही अच्छे उंदा answer दिये हैं और मोहित ने बिलकुल सही answer दिया था बहुत ही बड़ी है अगला सवाल अगला सवाल आ चुका है एक क्रिक्टर अपनी आठ पारियों में निमन रन बनाता है इतने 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 उसका औसत क्या है औसत रन बहुत ही simple question है कुछ भी नहीं है number of quantities या some of the quantities over total number of quantities यानि कि राशियों का योग और उवर कुल राशियां यह औसत है यानि कि आपने क्या करना है आपने इन सब को plus कर लेना है किस किस को 58 को 76 को 40 को 35 को 46 को 45 को 0 का तो कुछ होगा नहीं हो 100 यह आ गया 0 मैं ऐसे लिख रहा हूं टोटल कितनी होगी एक दो तीन चा 5, 6, 7, 8 यह 8 संख्याएं होगे अब इसका टोटल कर लो 100 100 में यह 45 आगे 145 होगे 95 होगे ठीक है 90 में यानि कि कानुमे हो 90 तो इसको टोटल करो टोटल करो ब्यार बचो टोटल कर लो प्लस कर लो कुछ नहीं है जादा समय इसी में लगेगा प्लस करने में कितना हो रहा है कितना हो रहा है प्यारे बच्चो जल्दी से विदा है छे 5 11 दो चार चार आठ नो दस ग्यारा बारा तेरह चोदह पंद्रह तोड़ा स्थारह ठारह ठारह ने इस बाइस बाइस कितना बन रहा है 402 कि 802 402 आरहा मेरा कितना आरहा है 402 आएगा ठीक है इसको कर लो आठ पंजे चालिस लगा पॉइंट आया जीरो तो आठ दुनी सोला पॉइंट बाववन आठ पंजे चालिस लगा पॉइंट 52 आ रहा है कुछ 50 नहीं आठ पंजे चालिस लगा पॉइंट यह जी जीरो पॉइंट हाई ठेक है 50.25 50.25 पचे देख लो 50.25 in option ना आपको ध्यान रखनी पड़ेगी मौइत आठ है भी यह 8 ही है यह कि नेस्ट संख्याओं का महतम समय वर्तक ग्यारा लगुतम समय वर्तक इतना एक संख्या ये है, दूसरी संख्या, ये हर बार आना है, ये आपको अभी भी आना है बच्चा पेपर में, ये ही क्वेशन ऐसा ही आना है, डिट्टो का डिट्टो, अभी भी रट लो, दिमाग में रख लो, LCM into HCF is equal to first number multiply second number, पहली संख्या गुना, दूसरी संख्या, देखो दो संख्याओं का HCF 11 है, तो मैंने ये 11 लेग दिया, LCM लोगों तमसावा तक तक तना है, double seven, double zero, यदि एक संख्या 275 है, एक संख्या ने की 200, दूसरी निकालो दूसरी को मैंने, एकस माल दिया, तो एकस बराबर है, 700, over 11, over 275, इतना clear है की नहीं है, ठीक है जी, 11 से कार द तो, ग्यारा एकम ग्यारा, ग्यारा दुनी 22, और ग्यारा पंजे 25, 5 से काड़ लो, पंज पंज पंजे 25, 5 एकम 5, 5 पंज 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 पंजलो, पंज ग्यारा पंज़। चाड़ी, 308 308, B option 308, प्यारे बच्चो B option accurate आ रही है, देख लो answer match हो रहा है कि नहीं हो रहा है कहां होगा 7, 7 कहीं नहीं होगा भीया, ध्यान से देखो B option है B option 308 308 308 answer होगा भीया, सही answer है आप ये ध्यान से करिए 42 नमबर हो गया, 43 नमबर question पे पहुंच चुके हैं, जल्दी से answer दीजिए 15 प्रतीशत of 15 का यानि कि 15 भटा 100 of का मतलब multiply गुणा 15, 15 पंदर ये 200, 25 भटा 100, 2 लगे तो 2.25 A option A option correct answer है बच्चो, A option correct option है, ये है mock, ये full test है आपका, full test वीडियो को देखने के बाद जुरूर बताना आपने answer, comment करें कितने number लिए है 45 आदमी एक तलाव को 15 दिन में खोद सकते हैं यदि इस तलाव को 15 दिन में खोद ना हो तो कितने आदमियों की जूरत होगी, बड़ा important question है, work and time suggested है ये आते हैं question इसमें हम लगाते हैं, m1 t1 d1 over w1 is equal to m2 t2 d2 over w2, formula है यही use करते आए हैं 45 आदमी किसी काम को 25 दिन में करते हैं, यदि इस तलाव को 15 दिन में खतम करना है तो आदमियों की, यानि कि m2 into 15, ये पूछा तो m2 तो same रह गया 15 और ये 25 बटा 15 और 15 एकम 15 15 ती ये 15 और पच्ची ती ये 75, तो m2 की value कितनी हो जाएगी बच्चा, 75 हो जाएगी, समय बेस्ट ना करें पेपर में भी, और मोहित बहुत बढ़ी है मोहित बहुत बढ़ी है, जल्दी से साथ-साथ question करा हो लो, रोजाना question लगा हो हमारे साथ, be option, correct option be option, correct option देखिए, बिल्कुल सही option है ये है हमारी तैयारी और हम रोजाना जब आएंगे, तब हमारी और speed बन जाएगी एक घं़ की स्तेह एक घं़ में कितने स्तेह होते हैं, यानि कि how many surfaces in the queue एक घं़ में कितने स्तेह होते हैं, तो अब आप घं़ देख सकते हो आप एक ये हो गया ठीक है डबा मैं ले लेता हूँ, कोई box ले लेता हूँ, मैं सुझाता हूँ ये घं़ ही समझ देजिए, इसकी स्तेह ये faces पूछे, एक, दो तीन, चार, पांच, छे टोटल कितने हुए बेचा face छे faces हुए, कितने हुए जी छे faces हुए हैं एक, दो, पीन चार, पांच, और फिर उसके बाद, एक, दो तीन, चार पांच, और छे माई ये पे आएगा वो सामने वाला face आमने सामने के, ठीक है, तो टोटल टोटल faces कितने होँए बेचा, छे faces होँए, छे, आरेन बिल्कुल सही है, six faces next question, छे इस नमबर आगया है, दिये गए बिल्कुल पर में से, रिक्त अंक ग्याद करना है, श्रिणी में है, missing the series, आपका reasoning का आगया है, अब इस series को बताएं, यह series कौन सी बन लिए, देखो, one का square है यह, यह two का square, three का square, four का square, five का square, six का square, तो seven का square, यह eight का square, तो यानि कि 49, answer is 49, जल्दी से answer क्या करो बचो, जल्दी से जल्दी अपना answer क्या करो, तो ही आप इन questions को कर पाएंगे, अगला सवाल अगला सवाल दीजीए यह है, आपके पास series का ही है, फिर से question series का ही आया है A, B, C, D दिया हुआ है, अब इसमें क्या combination चल रहा है, देखो, C के बाद E है, यह, A, B, C D भी गया फिर E आया, यानि कि plus two F आया, G आया, H गया I आया, यानि कि plus two J आया, K आया L गया, और M आगया plus two, यह नि कि O हो गया है ठीक है O हो गया है साथ साथ में करो, साथ साथ में बिटा अब क्या आएगा सभी बनाओ, बनाओ combination बनाओ plus two होगा plus two होगा तो क्या आएगा O के बाद क्या होगा Q और यहां पे R और फिर S, Q, R, S Q, R, S C option में जा रहा हूँ मैं तो बिल्कुल सही है बिल्कुल सही है Q, R, S Q, R, S बनाओ रहा है combination plus two, plus two का ठीक है जी, बिल्कुल सही है answer C option के साथ कितने मेरे सही थे भी आरे लाड़ ले लाड़ ले हमारे सही होने जाए जी अगला question 48 number सवाल जल्दी से answer दे दो answer दे दो बेटा bat है और A, Y, S B, A, T ठीक है अब A के बाद B है ठीक है और Y के बाद A के बाद Y है और ठीक है अब A के बाद यानि कि X, Y और Z होता है पिर उसके बाद A, B, C होता है यानि कि minus 2A हो गया ये plus 1 हो गया S, T S, T के अंतलब ये इससे combination है तो plus 1 है ये इसका combination यूँ है उल्टा है ठीक है तो अब इन्होंने दिया है हमारे पास किसका दिया है B, Y, S B, Y, S इसका भी combination ऐसे बनाओ B के बाद क्या आता है C B के बाद क्या आता है C Y का तो सिधही आ गया A और S का T ठीक है C, A, T easy था ना कुछ भी नहीं है D option बहुत बढ़ी आरेन बहुत बढ़ी है आरेन बिल्कुल सही अंसर दे रहे बिटा बहुत बढ़ी है अगला question ये आ रहा है आपका distance से जो direction related questions होते है विजे पांच किलोमेटर दक्षिन दीशा की तरफ चलता है अब मेरा destination ये है और मैं दक्षिन की तरफ है यानि कि नीचे की तरफ चलता हूँ दक्षिन की तरफ पांच किलोमेटर कितना चलता हूँ पांच किलोमेटर फिर उसके बाद दाहीना मुड़ता हूँ, अब देखो मैं यहां से आगे की तरफ गया, तो मैं दाहिने इस साइड को मुड़ूगा ना, यानि कि मेरा दाहिना यहां के एक दाहिना इस साइड को हुआ, वो कितना मुड़ा हूँ, तीन किलोमेटर चलता हूँ फिर दाहिने, फिर मेरे जब यहां पर इस डिरेक्शन में ऐसे हो गया, तो मेरा दाहिना कहा हुआ, उपर की तरफ इस साइड को, तो दाहिने की और मुड़ता हूँ, और पांच किलोमेटर और चलता हूँ, अब बताओ कि प्रारंबिक स्थल से मैं कितनी दूरी पर हूँ, यानि की प्रारंबिक स्थल मतलब सिधा उसी जगह पर पहुंच गया, जितना यह है, उतना यह है, तो बन रहा है न स्क्यार, यह रेक्टेंगल, तो यह तीन है, तो यह भी तीन हुआ, तो थीन अंसर होगा न भीटा, तीन किलोमीटर, कितना अंसर होगा, यह है आपका डिर्यक्शन एलेटेड कोशन, डिर्यक्शन के जरूर कोशन आने भीटा, तो यह परफैक्ट कर लेने आपने, ठीक है, लास्ट कोशन तूरा paper mock लगा दिया हमने full mock लग गया हुआ जल्दी इसे last question बता दो one five seven eight nine x t z a l code दिया है ये ठीक है बिचा और दूसरा code क्या दिया है two three four six इसका दिया है n p s u ठीक है तो आप से पूछा किसका है पूछा है हमसे two three five four और nine का कोई बात नहीं जल्दी नहीं करनी है अब two है तो two का n आ गया ठीक है जो दिया है वही note करना बचा three का p है five का t है four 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 का s है और nine का l है दिखो अब कौन सा है n p t s l n p t t s l a option आ रहा है a option आ रहा है वच्छा यह नहीं n t a मैं n p t n t p s l देखो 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 बेटा n t p s s l यह होगा a option होगी c option नहीं हो सकती c option नहीं हो सकती a option is the correct option i hope कि आपको आज का मौक बहुत ही अच्छा लगा होगा प्यारे बच्चों यह मजा आया हो तो जरूर बताना और यह भी बताना की कैसा लगा आपको और जो भी आपको requirement है वो आप हमें बताएगा बने रहेएगा रोजाना आठ वजे विजेपत गॉर्मेंट all exam preparation के लिए और यह अभी चल रहा है अगनी वी special classes mock test series तो दोबारा हम नए mock test series के लिए मिलेंगे अपना खास ख्याल रखिएगा जय हिंद जय भारत